देश भर में करोना का कहर भर पाया हुआ है प्रति दिन तेजी से बढ़ते आंकडे चिंता का विशय बन गए है वहीं देश में करोना वैक्सिन की प्रक्रिया जोरों पर चल रही है पर क्या आप जानते हैं कि वैक्सिन लगवाने के बाद आपको किन बातों का ख्यास ध्यान रखने की जरूरत है इससे पहले डबलू एचो ने पांच पॉइंट्स बताई थे और अब पांच ऐसे काम बताए है जो नहीं करने चाहिए तो आईए जानते हैं करोना वैक्सीन लगवाने की बाद आपको केन बातों का खास ध्यान रखना है सबसे पहले तुरंट काम पे लिए ना निकले जी हाँ सबसे पहले आपको वैक्सीन का डोज लेने के तुरंट बात काम पर जाने से बचना है आपको कोशिश करनी है कि वैक्सीन लगवाने के 2-3 दिन तक आप काम पर न जाए और घर पर रहकर केवल आराम करें इसकी खास वज़े ये भी है कि कई केसिस में ऐसा देखा गया है कि लोगों के शरीर में साइड एफेक्स देखे जाते हैं इसलिए आपको घर पे 2-3 दिन केवल आराम करना है दूसरी जस बात का आपको खास ध्यान रखना है वो ये है कि आप किसी भी भीर भार इलाके में न जाए जब तक आपको वैक्सिंग की दोनों डोज नहीं लग जाती तब तक आप बहरी लोगों और भीर में जाने से बचे वहीं वैक्सिंग की दोनों डोज लेने के बाद भी आपको करोणा नियमों का पूरा पालन करना जरूरी है जीहां सबसे महत्वपुन जस बात का आपको ध्यान रखना वो ये है कि आपको वैक्सिंग लेने की बाद पूरी तरह सिग्रेट और दारू से दूरी बना लेनी है डॉक्टरों के मुताबिक आपको वैक्सिंग लगने के कम से कम तीन दिनों तक शराप को हाथ नहीं लगाना है साथ ही बाहर का तला और भुना खाने से भी बुई तरीके से बचना है आपको अपने दिमाग से इस बात को दूर दूर तक निकाल देना है कि आपको वैक्सिन के दूनों डोस के लिए आप इस महामारी की चपेट में नहीं आ सकते आपकी जरा सी लापरवाही आपको कोरोना से संक्रमित कर सकती है इसलिए आपको लगातार कोरोना की नियमों का पालन करना है मास्क पहनने से लेकर सोशल डिस्चंसिंग बनाए रखने तक नमबर पांच कम से कम हफते बर वोकाउट ना करे जी हां डॉक्टर्स के मताबिक वैक्सिन लगवाने के बाद आपको कुछ समय वोकाउट नहीं करना है ऐसा करने से आपके शरीद में दर्द होगा और तकलीफ पैदा होगी तो कोशिश करे कुछ दिन आप बिल्कुल वोक आपकोउट ना करें